Hi guys, welcome to the video. आज की इस video में हम सोल्व करने वाले हैं एक नई रिकर्जन की प्रॉब्लम। इसका नाम है sum of first n natural numbers. यहाँ पर क्या दिया जाएगा, हमें इनपुट में दिया जाएगा एक एक नंबर एन और हमें अप टू एन तक जो भी नेचुरल नंबर्स है उनका टोटल जो सम है वो आउटपुट करना है, but with the help of recursion, not using a loop और समथिंग। तो अगर हम इस प्रॉब्लम को लूप से करते तो हम क्या करते हैं, हम एक लूप चलाते फॉर सपोज आई हम मानते और आई को हम वन, वन से चलाकर लेस देन इक्वल्स टू कर लेते एन तक, और फिर अगर आई को प्लस प्लस कर देते और फिर हम एक, एक वेरिएबल लेते सम नाम का, उसको sum plus equals to I कर देते और हमारा लास्ट में सम को हम रिटर्न करवा देते, तो हमारा जो टोटल आंसर है वो आ जाता। ये प्रॉब्लम बहुत ही सिंपल है, इसमें रिकर्जन करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्योंकि हमें रिकर्जन के टॉपिक को अच्छे से समझना है इसलिए हमें छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स करके रिकर्जन को समझना पड़ेगा। इसलिए इस प्रॉब्लम को हम आज रिकर्जन से करेंगे। चलिए देखते हैं हम इसे रिकर्जन से कैसे करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि रिकर्जन क्या होता है और रिकर्जन में हमें क्या-क्या चीज़ें डिसाइड करनी पड़ती है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था पिछली वीडियोस में कि रिकर्जन में हमें सबसे पहले दो चीज़ें डिसाइड करनी होती है। एक तो होता है हमारा बेस केस और नेक्स्ट होता है हमारा रिकर्सिव रिलेशन। ठीक है, रिकर्सिव रिलेशन वो होता है जिससे हम हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, ठीक है, और बेस केस होता है जिससे हमारा रिकर्जन रुकता है। क्योंकि रिकर्जन क्या होता है, जब भी एक फंक्शन अपने आप को बार बार कॉल करता है तो उस प्रोसेस को हम रिकर्जन बोलते हैं, लेकिन हमें उसे स्टॉप करना होता है। अगर हम उसे स्टॉप नहीं करेंगे तो हमारा जो मेमोरी स्टैक है वो फुल हो जाएगा और हमारा कोड एरर दे देगा और हमारा कोड फेल हो जाएगा बेसिकली। तो उसका वो कोड हमारे किसी काम का नहीं रहेगा बेसिकली। तो हमें इस प्रॉब्लम को रिकर्जन से सोल्व करना है। हमारा जो सबसे पहला टास्क है वो ये है, हम इस प्रॉब्लम का जो रिकर्सिव फंक्शन है वो निकालें। तो जैसे कि हमें यहाँ पर दिया हुआ है one plus two plus three plus four plus five, for example यहाँ पर एन इक्वल्स टू फाइव है, तो हम क्या करेंगे हमारे आंसर को लाने के लिए हम ये करेंगे one plus two plus three plus four plus five. लेकिन हम यहाँ पर एक और चीज़ कर सकते हैं, मान लीजिए हमें सम चाहिए फाइव का, ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं five plus sum of n minus one, मतलब एक से चार तक का जो भी सम होगा, मतलब अगर हम चार नेचुरल नंबर लें तो उनका जो सम होगा प्लस जो हमारा नंबर आएगा एन, उसको अगर हम उसमें ऐड कर देंगे तब भी हमारा आंसर सेम आएगा। वहीं पर अगर यहाँ पर एन माइनस वन मतलब यहाँ पर sum of four up to four तक का, ठीक है, वहीं पर अगर हम बात करें सम ऑफ फोर की तो वो क्या होगा, four plus sum of three हो जाएगा, और वहीं पर सम ऑफ थ्री करेंगे अपन तो सम ऑफ थ्री क्या हो जाएगा, three plus sum of two हो जाएगा, क्योंकि हमें एन माइनस वन करना है। और सम ऑफ टू करेंगे अगर हम तो वो हो जाएगा हमारा two plus sum of one, और सम ऑफ वन अगर हम करेंगे तो हमारा हो जाएगा वन प्लस, अब हमें सम ऑफ जीरो तो करना ही नहीं है क्योंकि अब नेचुरल नंबर हमारा जीरो तो कोई नेचुरल नंबर है नहीं, और हमें बताया कि हमें सिर्फ नेचुरल नंबर तक ही करना है। तो जब तक हमारा सम ऑफ वन मतलब जो हमारी एन की वैल्यू वन हो के पहले तक हमें सम करना है, अदरवाइज अगर हमारी एन की वैल्यू वन हो जाए तो हमें सिंपली वन रिटर्न करा देना है। तो ये हो गया हमारा क्या बेस केस। देखिए हमने यहाँ पर इस सिर्फ इस प्रॉब्लम को हमने सबसे पहले उसका रिकर्सिव सॉल्यूशन ढूंढा, फिर उस रिकर्सिव सॉल्यूशन को हमने चलाया, और चलाते चलाते ही हमारे पास उसका जो बेस केस है वो हमें मिल चुका है। तो फिर बेसिकली हमारा बेस केस क्या होगा, हमारा बेस केस ये होगा कि अगर हमारी एन की वैल्यू अगर वन हो जाए तो हम क्या कर देंगे, रिटर्न कर देंगे वन को, ठीक है।
अदरवाइज हम क्या करेंगे, हम रिटर्न करेंगे, क्या करेंगे, n plus sum of n minus one, क्योंकि अभी हमने देखा था फॉर एग्जांपल हमारी एन की वैल्यू अगर फाइव है तो हम क्या लिख सकते हैं, five plus sum of four, ठीक है। तो दोनों चीज़ें इक्वल ही है, तो इसलिए हम इस रिकर्सिव, तो हमने रिकर्सिव रिलेशन बना लिया और वहीं पर हमने यहाँ पर इसका बेस केस भी डिसाइड कर लिया। अब आइए देखते हैं इसको थोड़ा सा हम कोड में कैसे लिखेंगे और इसे कैसे चलाएंगे और ये हमारी मेमोरी में कैसे चलेगा, थोड़ा सा इसको समझते हैं, फिर हम इसका कोड लिखेंगे, फिर कोड को हम ड्राई रन करेंगे। तो देखिए सबसे पहले तो हमने हमारा बेस केस बनाया। बेस केस क्या होगा, जब हमारा एन इक्वल्स टू वन होगा तो हमें रिटर्न करना है यहाँ से वन को, और जो हमारा रिकर्सिव रिलेशन है वो ये है कि हम क्या करेंगे, रिटर्न करेंगे n plus sum of n minus one. अब हम देखते हैं इसको कोड में कैसे लिखेंगे। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमने एक फंक्शन बनाया जो हमें हमें सम कैलकुलेट करके लाके देगा, ठीक है, उसमें हम एन पास करेंगे। अब हमारा बेस केस हम सबसे ऊपर लिखते हैं क्योंकि हमें यहाँ पर हमारे फंक्शन को रोकना पड़ता है। तो हम देखेंगे कि अगर हमारी एन की वैल्यू वन हो जाएगी तो हमें क्या करना है, रिटर्न करना है वन को, अदरवाइज हम रिटर्न क्या करेंगे, n plus sum of n minus one, ठीक है। अब हम इस प्रोग्राम को थोड़ा सा रन करके देखते हैं और ये कैसे चलेगा मेमोरी में उसको देखते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको छोटे से केस के साथ लेके दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल हमारी एन की वैल्यू थ्री है और हमने इस फंक्शन को हमें बाहर कॉल करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल हमने इसको ग्लोबल स्पेस में कॉल कर दिया with the value of three. तो देखिए अब हमारी कॉल स्टेक में ये फंक्शन कैसे चलेगा। सबसे पहले हमारा जो फंक्शन है सम ऑफ थ्री वो हमारे कॉल स्टेक में आ जाएगा। अब ये फंक्शन हमारा एग्जीक्यूट होगा। एग्जीक्यूट होने के लिए पहली लाइन पे आएगा और देखेगा क्या एन की वैल्यू वन है, नहीं है, तो ये वाली कंडीशन यहाँ पर फॉल्स हो जाएगी और ये नेक्स्ट लाइन में आएगा। अब यहाँ पर देखिएगा कि उसे कुछ रिटर्न करना है, क्या रिटर्न करना है, n plus sum of n minus one. अरे एन तो उसको पता है, एन तो मेरी वैल्यू उसको पता है कि मेरी वैल्यू थ्री है, लेकिन उसको एक और कुछ चीज़ प्लस करनी है। तो प्लस करने के पहले ही उसे एक फंक्शन मिल गया, अरे मुझे एक फंक्शन रन करना पड़ेगा। तो वो फंक्शन को हमारे प्रोग्राम में ढूंढेगा, ये फंक्शन तो वो खुद ही है, तो वो क्या करेगा, एन माइनस वन कर देगा, एन माइनस वन के साथ खुद को कॉल कर देगा। तो फॉर एग्जाम्पल हमारी एन की वैल्यू थ्री थी अभी यहाँ पर, तो ये कॉल हो जाएगा सम ऑफ टू के साथ, और जैसे ये कॉल होगा तो ये वाला फंक्शन हमारे कॉल स्टेक में आ जाएगा। अब हमारा ये वाला फंक्शन तो अभी बैठा है इसके रिजल्ट के लिए, लेकिन उसके पहले ही हमारा एक नया फंक्शन कॉल हो जाएगा जो कि सम ऑफ टू के साथ कॉल होगा। अब हम वापस से इसको एग्जीक्यूट करेंगे, ये पहली लाइन में आएगा, देखेगा क्या एन इक्वल्स टू वन है, नहीं है, तो ये रिटर्न, ये फिर नेक्स्ट लाइन में आएगा और यहाँ पर देखिएगा उसे कुछ रिटर्न करना है। रिटर्न क्या करना है, n plus sum of n minus one, मतलब उसे करना है two plus sum of one return करना है, एन माइनस वन मतलब सम ऑफ वन रिटर्न करना है। अरे उसने फिर से देखा, अरे मेरा यहाँ तो फिर से एक नया फंक्शन कॉल हो रहा है with the value of one, तो ये वापस से एक नया फंक्शन बनेगा और हमारे कॉल स्टेक में आ जाएगा सम ऑफ वन के साथ। अब हमारा ये वाला फंक्शन तो अभी इसके रिजल्ट के लिए बैठा हुआ है, इस वाले रिजल्ट के लिए, लेकिन उसके पहले ही हमारा एक नया फंक्शन आ गया मेमोरी में। अब ये एग्जीक्यूट होगा। अब जैसे ही ये आया हमारी पहली लाइन में ये वाला फंक्शन, तो इसने देखा if n equals to one है तो हमें रिटर्न वन करना है, तो ये वाली कंडीशन यहाँ पर हमारा एन वन है, तो हमारी ये वाली कंडीशन ट्रू हो रही है, इसलिए हम यहाँ से क्या कर देंगे, रिटर्न कर देंगे। तो इसने क्या रिटर्न कर दिया वन, और ये वाला फंक्शन हमारे कॉल स्टेक से बाहर हो जाएगा। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये ये वाला जो हमारा फंक्शन है अभी वेट कर रहा था इस वाले कैलकुलेशन के लिए, तो इसे क्या करना था, टू प्लस जो भी ये वाला फंक्शन इसको रिटर्न करेगा उस, उसकी वैल्यू को इसको प्लस करना था। तो इसने रिटर्न किया है वन, तो ये करेगा two plus one equals to three हो जाएगा।
अब इसका एग्जीक्यूशन हो जाएगा कंप्लीट क्योंकि उसको इसका आंसर मिल गया है। अब वो यहाँ से रिटर्न कर देगा। क्या रिटर्न कर देगा? थ्री। तो इसने जैसे रिटर्न करा तो ये हमारी मेमोरी से बाहर हो जाएगा। जैसे ही हमारी ये मेमोरी से बाहर होता है तो हमारा जो ये वाला फंक्शन था, ये वाला फंक्शन सम ऑफ थ्री के साथ ये वेट कर रहा था, इसका सम ऑफ टू का ये वेट कर रहा था सम ऑफ टू के रिजल्ट का। तो सम ऑफ टू के रिजल्ट ने हमें रिटर्न किया है थ्री, तो ये सिंपली प्लस कर देगा थ्री प्लस थ्री को, तो जो हमारा टोटल आंसर है वो आ जाएगा सिक्स। तो अगर हम इसको one plus two plus three भी करते हैं तो हमारा आंसर सिक्स आता है। तो इस तरीके से हम इस प्रॉब्लम को सोल्व कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर बेस बेसिक चीज़ क्या करी है इस प्रॉब्लम को सोल्यूशन के लिए, हमने सबसे पहले तो हमारी जो बड़ी प्रॉब्लम थी उसको हम छोटे पार्ट्स में कैसे डिवाइड कर सकते हैं और ऐसे पार्ट में डिवाइड करें कि हम उस पार्ट को रिपीट कर कर हमारे आंसर को ला सकें। हमने हमारा जो रिकर्सिव फंक्शन है वो बनाया, मीन्स जो हमारी रिकर्सिव कॉल है वो बना ली, और फिर उसके बाद हमने उस रिकर्सिव कॉल को ड्राई रन करके ही हमने हमारा बेस केस निकाला था, जैसे कि मैंने आपको बताया था। और फिर बेस केस को हमने लिखा और हमारे जो रिकर्सिव फंक्शन है उसको भी हमने हमारे फंक्शन के अंदर लिखा, और इस तरीके से हमारा जो डिजायर्ड आउटपुट है वो हमें मिल चुका है। चलिए करते हैं इस प्रॉब्लम को कोड फिर से। तो हम आ चुके हैं हमारे वी एस कोड पर और यहाँ पर हमने एक फंक्शन बनाया है गेट सम, जिसमें हमें एक नंबर पास करना है एन, और हमें अप टू एन तक जो नेचुरल नंबर्स है उनका सम कैलकुलेट करके आउटपुट करना है। हमने इस फंक्शन को कंसोल लॉग कर लिया ताकि हम इसके आउटपुट को कंसोल में देख सकें। चलिए इसके कोड को लिखते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे हमारे बेस केस को। तो हमारा जो बेस केस हमने डिसाइड किया था, हमने करा था कि अगर एन की वैल्यू वन के बराबर हो जाए तो हम रिटर्न कर देंगे यहाँ से वन, अदरवाइज हम क्या करेंगे return n plus get sum of n minus one. तो हमारा जो कोड है ये पूरा हो चुका है। अब हम करते हैं इस कोड को रन। हम जैसे इस कोड को रन करेंगे तो हमारा जो डिजायर्ड आउटपुट है फिफ्टीन वो हमें मिल चुका है। लेकिन ये कैसे चला ये फंक्शन उसको हम मेमोरी में देखते हैं, इसको डीबग करते हैं थोड़ा सा। तो मैं यहाँ पर कुछ डीबगर्स लगा देता हूँ। फॉर एग्जांपल एक डीबगर मैंने यहाँ लगा दिया और एक डीबगर को मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। देखिए जैसे हमने हमारे प्रोग्राम को डीबग करा तो सबसे पहले पहली स्टेप में क्या हुआ, जो हमारा गेट सम वाला ग्लोबल वाला फंक्शन है वो कॉल हुआ और फिर वो एग्जीक्यूट होना स्टार्ट हुआ। तो वो पहली लाइन में आया, पहली लाइन में आया, उसने चेक करा क्या एन इक्वल्स टू वन है। तो हम जैसे इसको नेक्स्ट लाइन करेंगे तो वो n equals to one false हो गया, इसलिए वो सेकंड लाइन में आ गया। अब वो यहाँ पर करेगा n plus get sum of n minus one. तो उसने जैसे ही करा तो हमारी एन की वैल्यू अभी फोर हो गई है, क्योंकि हमने वापस get sum of n minus one के साथ उसको कॉल कर दिया। तो देखिए हमारा जो सेकंड फंक्शन कॉल स्टेक में है वो यहाँ पर आ गया। हमारा जो पहला फंक्शन था वो तो अभी वेट ही कर रहा है, जो था गेट सम ऑफ फाइव। अब हमारा get sum of four call होने लगा है, उसका एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो गया। उसने फिर से देखा कि एन की वैल्यू वन है, नहीं है, तो वो आएगा नेक्स्ट लाइन में। देखिए वो नेक्स्ट लाइन में आया, फिर उसने करा n plus one n plus get sum of three, मतलब तो हमारी अब एन की वैल्यू जो हो जाएगी वो थ्री हो जाएगी नेक्स्ट टाइम, क्योंकि हमारा ये वाला फंक्शन अब कॉल होने लगा है जो थर्ड टाइम हमारे स्टेक में आ गया है। फिर इसको जो थर्ड टाइम हमारा फंक्शन कॉल हो रहा है, फिर वो देखेगा कि एन इक्वल्स टू वन है, तो ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। देखिए हम जैसे ही नेक्स्ट स्टेप करते हैं और ये नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। यहाँ पर फिर से वो ये वाली लाइन को रन करेगा और देखिएगा उसको एक और फंक्शन मिला और वो फंक्शन हमारे कॉल स्टेक में आ जाएगा with the value of two. Next बार फिर से हम इसे रन करते हैं, तब हमारा फिर से एन इक्वल्स टू वन नहीं है, फिर वो आएगा नेक्स्ट लाइन में, फिर से उसको एक और फंक्शन मिल जाएगा गेट सम, और ये इसको अभी जैसे हम इसको रन करेंगे तो ये वन के साथ इसे कॉल कर देगा। अब जैसे ही इसने इसे वन के साथ कॉल किया तो ये इस लाइन में आएगा और ये वाली कंडीशन अभी हमारी देखिए ट्रू हो जाएगी। जैसे मैं इसको नेक्स्ट लाइन में करूँगा तो ये बाहर आ गया है, ये वाली लाइन रन नहीं हुई है। देखिए यहाँ पे कोई एरो नहीं आया, ये वाली लाइन रन ही नहीं हुई है और इससे बाहर आ गया। जैसे ही मैं इसको वापस से रन करूँगा तो हमारे जो फंक्शन है अब कॉल स्टैक से वो निकलना स्टार्ट हो गए, क्योंकि उन्हें उनका जो आंसर है आउटपुट है वो मिलना शुरू हो गया है। तो देखिए अभी एन इक्वल्स टू फाइव वाला हमारा कॉल हुआ और हमारा जो डिजायर्ड आउटपुट है, जैसे इसको हम लास्ट बार रन करेंगे तो हमारा जो डिजायर्ड आउटपुट है फिफ्टीन वो हमें मिल जाएगा। तो इस तरीके से मेमोरी में भी हमारा जो रिकर्जन है वो कॉल होता है। तो इतना ही था इस video के लिए, इस प्रॉब्लम के लिए। अगर आपको मेरा समझाने का तरीका समझ में आया हो और video पसंद आई हो तो please like कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो subscribe कर दीजिए। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।